Welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं syllogs का पार्ट टू। पार्ट वन मैंने पढ़ा दिया था जिसमें हमने सम और ऑल के कॉन्सेप्ट डिस्कस किए थे, ठीक है। बिल्कुल Basic से जाना था, सिर्फ डायग्राम बनाना सीखा था और कंक्लूजन से सम और ऑल को चेक करना सीखा था, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं पार्ट टू जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, नो और सम नॉट, ठीक है। इसको हम ड्रॉ करना सीखेंगे और इसके कॉन्सेप्ट जानेंगे, ठीक है। बिल्कुल Basic पढ़ेंगे आज, सिर्फ हमें क्या करना है, बिल्कुल जीरो से सीखना है आज हमें, ठीक है। हमें नो और सम नॉट कुछ भी नहीं पता, हमें ये आज बनाना सीखना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टेटमेंट ये रहा आप लोग के सामने। अब मैंने आप लोग को बताया था सम मतलब ऐसा डायग्राम, नो मतलब ऐसा डायग्राम, ऑल मतलब ऐसा डायग्राम और सम नॉट मतलब ऐसा डायग्राम, ठीक है। स्टेटमेंट में हम ऐसा डायग्राम बनाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सम ए आर बी लिखा है, मतलब सम ए आर बी ये मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब क्या लिखा है, नो बी इज सी, तो नो बी इज सी, ठीक है, बी सी नहीं है, ठीक है। सम सी आर डी मतलब कुछ सी क्या है, डी है, ठीक है। फिर क्या लिखा है, नो डी इज के, मतलब कोई भी डी क्या है, के नहीं है, ये मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। स्टेटमेंट ये बोल रहा था, इस स्टेटमेंट से मैंने ये बना लिया। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूजन की तरफ, ठीक है। कंक्लूजन नंबर फर्स्ट ये रहा, क्या लिखा है, नो ए इज की के। अब हमें क्या चेक करके बनाना है कि ए और के में नो का रिलेशन है क्या, ठीक है। हमें ये चेक करना है। ए से जाना है कि ए ये रहा, के ये रहा, इनसे और इनका कुछ रिलेशन दिख रहा है क्या, ए का के भाई साहब से कुछ रिलेशन दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, मतलब इन दोनों का क्या है, आपस में कोई लेना देना नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। इनके बीच क्या वो लाइन दिख रही है नो वाली, नहीं, मतलब ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे दूसरे कंक्लूजन क्या बोल रहा है, नो सी इज के। अब सी का के के साथ पूछ रहा है, सी ये रहा, के ये रहा, सी का के के साथ कुछ रिलेशन दिख रहा है, नहीं। इन दोनों का जब हमें कुछ पता ही नहीं तो हम बता सकते हैं क्या सी और की के का रिलेशन क्या है, अभी नहीं बता सकते। सी का के के साथ नो का हमें पता ही नहीं, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो गया, क्योंकि सी और के के बीच में ये लाइन नहीं दिख रही, ठीक है। हम ड्रॉ कैसे करते हैं, नो का कैसे बनाते हैं हम, नो इज सी इज के मतलब ऐसे रहना चाहिए था और ये है क्या, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। लाइन है तो सही, लाइन नहीं है तो गलत। यहाँ पे सी और के में हमें लाइन दिखी क्या, नहीं, मतलब क्या हो गया, गलत हो गया। लाइन है तो सही, लाइन नहीं है तो गलत। लाइन है क्या सी और के में, नहीं, मतलब क्या हो गया, गलत, ठीक है। पहला भी गलत आ गया, दूसरा भी गलत आ गया, ठीक। अब क्या बोल रहे हैं तीसरा, नो ए इज सी। अब ए का सी के साथ पूछ रहा है तो ए ये रहा, सी ये रहा, ए और सी में नो वाली लाइन दिख रही क्या, नहीं, मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया डायरेक्ट, ठीक है। अब क्या बोल रहा है चौथा conclusion, all C are not B. अब यहाँ पे बोल दिया है all C are not B, ठीक है। तो ऑल और नॉट का मतलब मैंने क्या बताया था, नो, मतलब इसमें पूछा क्या है, नो सी इज़ बी पूछा है, ठीक है। नो सी इज़ बी, तो सी बी ये रहा, सी ये रहा, नो सी इज़ बी है क्या, बिल्कुल है, हमें लाइन दिख रही है इन दोनों के बीच में, मतलब ये क्या है, बिल्कुल सही है। तो चौथा क्या आ जाएगा, सही आ जाएगा। अब मुझे क्या पता चला, ऑल नॉट मतलब क्या होता है, नो होता है, और मैंने किस में पूछा है, इसने नो बी और सी के बीच में पूछा, मैंने देखा बी और सी के बीच में नो वाली लाइन है, मतलब ये क्या हो गया, बिल्कुल फॉलो कर रहा है इसको, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं अगला conclusion, no K is P. अब के तो ये रहा, पी कहीं पे दिख रहा है स्टेटमेंट में, नहीं दिख रहा है, ए बी सी डी के दिख रहा है मुझे, पी है क्या, नहीं है। तो हम बता सकते हैं क्या के का पी के साथ रिलेशन है कि नहीं है, नहीं बता सकते, मतलब डायरेक्ट गलत कर देंगे, ठीक है। जब हमें पता ही नहीं कि पी का के के साथ क्या रिलेशन है, क्योंकि पी तो स्टेटमेंट में दिया नहीं है, तो हम बता सकते हैं क्या, कुछ भी बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है अगला, no S is T. S का टी के साथ ना ही स्टेटमेंट में एस है, ना ही स्टेटमेंट में टी है, तो एस का टी के साथ मैं रिलेशन बता सकती हूँ, नहीं बता सकती तो डायरेक्ट गलत, ठीक है। इसकी स्टेटमेंट और कंक्लूजन को मैंने हिंदी में नहीं लिखा है, बिल्कुल ईजी है, और हिंदी में अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो थोड़ी कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाती है, इसलिए मैंने इसको सिर्फ इंग्लिश में लिखा, और ये बिल्कुल बच्चों वाली इंग्लिश है, इतनी तो समझ आती है, ठीक है। Some no all some not यही सब रहेगा इसमें, बाकी कुछ भी नहीं रहेगा। सम मतलब कुछ होता है, नो मतलब नहीं होता है, सम नॉट मतलब कुछ नहीं, ऑल मतलब सभी, सिर्फ इतना ही है, ठीक है। इतना समझ आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं हम, इतना समझ आया, पहले ही कंक्लूजन गलत, दूसरा भी गलत, तीसरा भी गलत, चौथा सही आया, पांचवा छठवां भी गलत आ गया, ठीक है। तो अब मैंने इससे क्या सीखा, मैंने सीखा कि नो रहेगा तो मुझे डायरेक्ट एक ऐसी लाइन दिखना क्या है, ज़रूरी है, ठीक है। डायरेक्ट लाइन दिखी तो मेरा नो वाला सही हो जाएगा, नहीं दिखी तो गलत हो जाएगा, लाइन है तो सही, नहीं है तो गलत, ठीक है। अब एक कॉन्सेप्ट सिखाती हूँ मैं आप लोग को नो और सम नॉट के लिए, ठीक है। ये है हमारा ए, सम ए आर बी लिख दिया मैंने। अब मैंने बोला सम बी आर सी, फिर मैंने बोल दिया नो सी आर डी।
अब मैं इसमें नो के लिए पूछी, मैं मैंने बोला नो सी आर डी, तो आपने लाइन देखी, बोलेंगे यस बिल्कुल सही है, सी और डी में नो, ठीक है। अब मैंने बोला no B R D, B और डी में हमने देखा नो आएगा क्या, बी और डी में लाइन है क्या, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। फिर मैंने देखा no A is D, A और डी में नो में लाइन दिख रही क्या, नहीं, मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। और मैंने ये बताया था कि सम और नो, कल की क्लास में मैंने ये सिखाया था कि सम और नो में क्या रहता है, दोनों तरफ से रिलेशन रहता है, मतलब सी डी सही है तो डी सी भी सही होगा, नो डी डी सी बिल्कुल सही, सी और डी में दिख रहा है लाइन डी और सी में, ठीक है। हम जब भी जाते हैं स्टेटमेंट में, आप कंक्लूज़न पे ध्यान रखिएगा, कंक्लूज़न पे जब भी हम सॉल्व करेंगे डी सी लिखा है तो हमें डी से सी की तरफ जाना है, और सी डी लिखा है तो हमें सी से डी की तरफ, ठीक है। पहले वाले कैरेक्टर से दूसरे वाले की तरफ जाना रहता है, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। अब मैंने बोला नो डी इज़ बी, तो डी और बी में लाइन है नहीं, मतलब ये भी गलत। फिर मैंने बोला no D is A, D और ए में लाइन है नहीं, मतलब ये भी गलत, ठीक। इतनी बातें समझ में आई नो की। अब सम नॉट में अगर मैं चेक करूँ, स्टेटमेंट में रहता, अब यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली, स्टेटमेंट पे रहेगा तो हम कैसे बनाते हैं, some A are not B, ठीक है। सम नॉट में क्या रहेगा, एक इनडायरेक्ट हमें भी खोजना रहता है, कंक्लूज़न पे हम डायरेक्ट नहीं निकाल सकते, हमें इनडायरेक्ट भी निकालना होता है, ठीक है। सम नॉट अब इनडायरेक्ट वे से कैसे निकलेगा, तो हम सीखते हैं। मैंने बोला ए, ये बी, ये सी, ठीक है, और ये आ गया डी, ऐसे ही मैंने बना लिया। अब मैंने बोला सम नॉट के लिए, मैंने बोला कि some A are not D, some A are not D, कुछ ए क्या है, डी नहीं है, मुझे ए से डी का पता है क्या, नहीं। ए के साथ कोई ऐसा वेरिएबल जुड़ा हो जिसका रिलेशन डायरेक्ट डी के साथ हो निगेटिव, तो वो क्या करता है, सम नॉट को फॉलो करता है। मैंने क्या बोला, कोई ऐसा वेरिएबल जुड़ा हो ए के साथ जिसका रिलेशन डी के साथ हो, तो ये क्या करता है, फॉलो करता है, ठीक है। अब क्या किया मैंने, देख लिया ए और डी डायरेक्ट है क्या, डायरेक्ट है क्या, नहीं है, मतलब क्या हो जाएगा, नहीं। अब मैं इनडायरेक्ट भी चेक कर लूँगी। इनडायरेक्ट कैसे चेक करूँगी, ए के साथ कोई जुड़ा है, हाँ बी जुड़ा है, बी का डी के साथ रिलेशन पता है, नहीं। अब ऐसा नहीं करेंगे कि ए के साथ बी जुड़ा है, बी के साथ सी जुड़ा है, तो सी का डी के साथ निगेटिव है तो सम नॉट होगा, नहीं करेंगे हम ऐसे। कैसे करेंगे हम, मैंने देखा ए है, मैंने देखा ए है और क्या है, डी है, ठीक है। ए का डायरेक्ट डी के साथ मैंने देखा है क्या, नहीं है। अब ए के साथ कोई जुड़ा है क्या, तो बिल्कुल बी जुड़ा है। बी का डी के साथ है या नहीं, मतलब नहीं आ जाएगा, ठीक है। ये फॉलो नहीं करेगा सम नॉट को ए डी। अब मैंने बोला सम नॉट में बी डी फॉलो करेगा क्या, बी और डी, तो अब देख सकती हूँ मैं सम नॉट में ये रहा बी, ये रहा डी, बी डी फॉलो करेगा। बी का डी के साथ डायरेक्ट रिलेशन है क्या, निगेटिव नहीं है। बी के साथ क्या कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो डी से निगेटिव रिलेशन रखता हो? बिल्कुल जुड़ा है। बी के साथ सी जुड़ा हुआ है और सी क्या है, डी के साथ निगेटिव है, मतलब बी का भी निगेटिव है। अब ये कैसे आया, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। सी का मैंने बोला बी और डी में सम नॉट देखना है। बी का डी से डायरेक्ट है या निगेटिव? नहीं। बी का कुछ हिस्सा जो है वो सी में है और सी का डी के साथ पूरा निगेटिव है, मतलब बी का भी कुछ क्या है, निगेटिव है। कहने का मतलब ये है, ठीक है। बी के साथ कोई बंदा जुड़ा है? हाँ बिल्कुल जुड़ा है। सी, सी का डी के साथ निगेटिव है, बिल्कुल निगेटिव है, मतलब ये क्या हो जाएगा, सम नॉट को फॉलो करेगा, ठीक है। अब ऐसे ही मैं देख लूँ, ए डी मैंने देख लिया, ए डी क्या आ गया, गलत आ गया। बी डी मैंने देखा, बिल्कुल सही आ गया, ठीक है। और क्या हो सकता है इसमें, मैंने अब बोला डायरेक्ट सी डी को, सी डी, सी डी तो दिख ही रहा है नो वाला, तो सम नॉट तो है ही। जब पूरा ही इसके साथ, जब पूरा सी क्या है इसके घर नहीं जा सकता, ठीक है। सी क्या है, डी से कुछ मतलब ही नहीं रखता, तो सी का एक भी हिस्सा इससे मतलब रखेगा क्या नहीं, क्योंकि पूरे हिस्से में तो छोटा सा हिस्सा रहता है, तो सी का डी के साथ मतलब है क्या, नहीं मतलब है, तो क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। सी और डी में निगेटिव रिलेशन पहले से है, तो कुछ का तो रिलेशन होगा ही होगा। आई बात समझ में? एक बार और बता देती हूँ, ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक, ये डी है। मुझे क्या चेक करना है, ए डी गलत आ चुका है, बी डी गलत आ चुका है, और सी और सॉरी बी डी सही आया था, और सी डी, अब सी डी चेक करना है। अभी क्या देखा मैंने, सी डी के, सी का डी के साथ डायरेक्ट निगेटिव रिलेशन दिख रहा है और सम नॉट भी क्या है, निगेटिव ही है, तो ये क्या हो जाएगा, इसको फॉलो कर रहा है, ठीक है। डायरेक्ट लाइन का हम, हमने देख लिया, डायरेक्ट लाइन है निगेटिव, मतलब फॉलो कर रहा है। अब इससे क्या समझ में आया कि जब भी नो वाला रिलेशन रहेगा किसी दो वेरिएबल में, मान लो ए बी कोई दो वेरिएबल है, इनका डायरेक्ट नो वाला रिलेशन है, तो सम नॉट भी फॉलो करेगा, ठीक है। इससे क्या सीखने को मिला हमें कि जब भी कोई दो वेरिएबल है उनका नो वाला रिलेशन दिया हुआ है, मतलब सम नॉट भी डेफिनेटली फॉलो करेगा, ठीक है। नो ए इज़ भी लिखा हुआ था, तो अब इसमें मैंने पूछा some A are not B, तो आप बोलेंगे बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें तो पहले से ही निगेटिव है, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। फिर मैंने ये बना लिया ए बी सी और ये हो गया डी। अब मैंने बोला some D are not C, तो डी और सी दिख रहा है मुझे निगेटिव है, मतलब बिल्कुल सही है। अब मैंने बोला some D are not B, अब मैं कैसे देखूंगी डी का बी के साथ डायरेक्ट है क्या, नहीं है। डी के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो बी के साथ निगेटिव रखता है, डी के साथ कोई नहीं जुड़ा है। डी का सी के साथ निगेटिव है, पर डी के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो डायरेक्ट बी के साथ निगेटिव रखता है, बी का तो किसी के साथ निगेटिव नहीं है, ठीक है। मतलब ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब मैंने देखा डी का ए के साथ, फिर से वही बात आ जाएगी, डी ये रहा, ए ये रहा, डी का ए के साथ डायरेक्ट निगेटिव है, बिल्कुल नहीं है। डी के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो ए के साथ निगेटिव रखता हो, बिल्कुल नहीं जुड़ा है, डी तो अकेला है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, फॉलो नहीं करेगा। ठीक है, इतनी बातें आ गई समझ में। अब मैं एक और कंक्लूज़न ले लेती हूँ जिससे हम इसी स्टेटमेंट का अभी जो हमने पढ़ा था उसी स्टेटमेंट का कंक्लूज़न लेते हैं। ठीक है, ये रहा कंक्लूज़न। क्या पढ़ा था हमने इस स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट देख लेते हैं पहले। ये रहा स्टेटमेंट, क्या लिखा है, ए बी, ठीक है, उसके बाद ये सी आ गया, ये टी आ गया, नो डी इज़ के। ठीक है, ये आ गया। अब इसका कंक्लूज़न हम ले लेते हैं। कंक्लूज़न ये रहा आप लोगों के सामने, क्या कह रहा है, some A are not K. अब क्या पूछ रहा है, some A are not K, A का के के साथ रिलेशन डायरेक्ट है क्या, नहीं। ए के साथ कोई ऐसा जुड़ा है जो के के साथ निगेटिव रखता है, ए के साथ जुड़ा तो है बी, लेकिन बी का के के साथ कुछ रिलेशन है क्या, नहीं, मतलब सम नॉट क्या होगा, गलत हो जाएगा पहले का। ठीक है, अब देखते हैं हम दूसरा, अब देखते हैं हम दूसरा, दूसरा क्या लिखा है, some B are not D. अब बी का डी के साथ रिलेशन पूछा है, बी का डी के साथ रिलेशन डायरेक्ट निगेटिव है क्या, नहीं, बी का डी से कोई रिश्ता नहीं है। ठीक है, अब बी के साथ कोई ऐसा जुड़ा है जो डी के साथ निगेटिव रखता है, बी के साथ ए जुड़ा है पर ए का डी के साथ कुछ है क्या, नहीं। बी के साथ सी डायरेक्ट निगेटिव है तो हम इसे नहीं देंगे। ठीक है, बी का हमें डी से लेना है, बी का डी के साथ नहीं है, मतलब ये क्या हो जाएगा, गलत। ठीक है, अब क्या देखेंगे हम, तीसरा कंक्लूजन क्या दिया है हमारा, some D are not B. D का बी के साथ बोल रहा है निगेटिव, ठीक है, तो डी का बी के साथ डायरेक्ट है क्या, नहीं, पर डी क्या जुड़ा है, सी के साथ रिलेशन है और सी का बी के साथ निगेटिव है, तो ये क्या हो जाएगा, बिल्कुल फॉलो करेगा। ठीक है, कैसे फॉलो किया, डी का बी के साथ हमने देख लिया डायरेक्ट नहीं है, पर डी का सी के साथ रिलेशन है और सी बी के साथ क्या है, निगेटिव है, मतलब डी का भी कुछ हिस्सा क्या रहेगा, बी के साथ निगेटिव रहेगा। ठीक है, तो ये क्या करेगा, फॉलो कर जाएगा। अब देखते हैं हम चौथा कंक्लूजन क्या बोल रहा है हमारा, some A are not C. अब ए का सी के साथ डायरेक्ट दिया है या निगेटिव, नहीं दिया है, पर ए का ए के साथ कोई जुड़ा है, हाँ बिल्कुल बी जुड़ा हुआ है। बी का सी के साथ निगेटिव है, बिल्कुल निगेटिव है, मतलब ये क्या करेगा, फॉलो करेगा। ठीक है, ए के साथ बी जुड़ा हुआ है और बी का सी के साथ निगेटिव रिलेशन है, मतलब ये क्या करेगा, सम नॉट को फॉलो करेगा। ठीक है, पांचवा पांचवा कंक्लूजन क्या बोल रहा है हमारा, some B are not C. Some B are not C, B और सी पूछा है, जब पूरा ही निगेटिव है तो सम तो निगेटिव होएगा ही होगा। ठीक है, तो ये भी क्या करेगा, फॉलो करेगा। अब इससे मैंने क्या सीखा, इससे मैंने ये सीखा इससे मैंने क्या सीखा, इससे मैंने ये सीखा कि जब भी ऐसा लिखा हुआ रहेगा, ठीक है, बी और सी में सम नॉट डेफिनेटली फॉलो करेगा, ए और बी में सम नॉट डेफिनेटली फॉलो, ए और सी में सम नॉट डेफिनेटली फॉलो करेगा। क्यों फॉलो करेगा? ए का सी के साथ तो निगेटिव रिलेशन नहीं है, लेकिन ए बी के साथ ज़रूर निगेटिव रिलेशन बनाता है, जो कि बी क्या है, सी से जुड़ा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, डेफिनेटली फॉलो करेगा। बी का सी के साथ फॉलो करेगा और ए का भी सी के साथ सम नॉट फॉलो करेगा, क्योंकि ए का कुछ हिस्सा जो है वो सी के साथ निगेटिव रिलेशन बना रहा है, ठीक है। ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट समझ में आया। अब क्या होता है, एक कंक्लूजन है, समझ लो, ठीक। ये है पॉजिटिव, ये है निगेटिव। ये पॉजिटिव में क्या क्या आ जाता है, ऑल आ गया और सम आ गया। ऑल में हम ऑल का डायग्राम चेक करेंगे, सम में हम सम का डायग्राम चेक करेंगे, ठीक है। अब निगेटिव में क्या आता है, नो आता है, जिसमें हम डायरेक्ट लाइन को देखते हैं, गलत होनी चाहिए, ठीक है। और एक सम नोट आता है, उसमें हम क्या करते हैं, डायरेक्ट चेक करते हैं और इनडायरेक्ट वे से चेक करते हैं। अब डायरेक्ट की तो आप लोगों को ऐसी लाइन दिख जाएगी स्टेटमेंट पे, ठीक है। और कंक्लूजन, कंक्लूजन पे हम कैसे चेक करते हैं, डायरेक्ट रहा तो निगेटिव रिलेशन और इनडायरेक्ट रहा तो किसी से जुड़ के निगेटिव रिलेशन, ठीक है। और अब स्टेटमेंट में हम इनडायरेक्ट कैसे बनाएंगे, अभी मैं जो बोल रही हूँ वो समझ में आ रहा है क्या बोल रही हूँ, अगर नहीं समझ आ रहा तो हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है, उससे हम समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए ये रहा स्टेटमेंट, ठीक है। अभी मैं जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट बोल रही हूँ वो अभी आप लोगों को इस स्टेटमेंट और कंक्लूजन से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। स्टेटमेंट क्या बोल रहा है हमारा, ऑल ए आर बी, मतलब क्या है, ऑल ए जो है वो क्या है, बी है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ऑल सी आर बी। अब ऑल सी क्या है, वो भी ऑल क्या है, बी है। ऑल सी आर क्या है, बी है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है, no B is P, no B is P ले लिया मैंने, नो बी इज़ पी। अब क्या बोल रहा है, नो पी इज़ डी, तो मैंने नो पी इज़ डी ले लिया। अब क्या बोल रहा है, सम डी आर क्यू, ये मैंने स्टेटमेंट से अपना ये बना लिया, ठीक है। अब इसमें समझने वाली डायरेक्ट और इनडायरेक्ट लाइन क्या होती है, अब ये हम समझते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है, अब ये मान लो ये आपके घर के कोई मुखिया हैं और ये आप उस घर के सदस्य हैं। आपके मुखिया बी ने बोल दिया कि आपको आपके पड़ोसी के यहाँ नहीं जाना है, तो आप जाएंगे क्या, नहीं जाएंगे, मतलब आपका भी इससे रिलेशन क्या हो गया, निगेटिव हो गया, ठीक है। मतलब क्या समझ में आया कि अगर बड़े वाले सर्कल में कोई है, बड़े वाले सर्कल में कोई है, उसका अगर किसी के साथ रिलेशन निगेटिव है तो अंदर जितने भी लोग रहेंगे सबका रिलेशन क्या हो जाएगा, डेफिनेटली निगेटिव हो जाता है, ठीक है। अब क्या होगा, इत, इतना तो समझ आ गया। अब क्या करते हैं हम, अब अगर अंदर वाले का रिलेशन निगेटिव हो तो मान लो ये बी है, ये क्या है, ए है। अब ए क्या है, अपने पड़ोसी के यहाँ नहीं जा सकता, तो घर क्या मुखिया जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है। घर का मुखिया का संबंध निगेटिव हो गया क्या? नहीं होगा। आप, आपके घर के किसी एक बंदे की लड़ाई हुई है, आपके मुखिया का भी कुछ नहीं बोला है, मुखिया ने जब तक का कुछ नहीं बोला है आप नहीं बता सकते कि इस बंदा, बंदे के साथ मुखिया का रिलेशन पॉजिटिव है कि निगेटिव है, ठीक है। अब इन दोनों स्टेटमेंट से मुझे क्या समझ में आया, मैंने जो सिखाया, मुझे ये पता चला कि अगर बाहर वाले सर्कल का किसी के साथ निगेटिव रिलेशन है तो अंदर में भी जितने सर्कल रहेंगे उनका भी इसके साथ निगेटिव रिलेशन हो जाएगा और ये बनती है इनडायरेक्ट लाइन, ठीक है। एक ये चीज़ सीखा मैंने। दूसरा क्या चीज़ सीखा मैंने, दूसरा ये सीखा मैंने, अगर दूसरा क्या सीखा मैंने, अगर अंदर वाले सर्कल का इसके साथ निगेटिव रिलेशन दिया है तो ज़रूरी नहीं कि बाहर वाले का भी इसके साथ निगेटिव रिलेशन हो, ठीक है। एक हिस्से का निगेटिव रिलेशन है, ठीक है, इतना समझ आ रहा है, पर पूरे का है क्या हम नहीं बता सकते, ठीक है, हम नहीं बता सकते। तो क्या समझ आया, बाहर वाले के साथ निगेटिव रहेगा तो अंदर वाले के साथ भी होगा, पर अगर अंदर वाले के साथ है तो बाहर वाले के साथ नहीं होगा, ठीक है। इतनी बातें बस हमें ध्यान रखनी है। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूज़न की तरफ। कंक्लूज़न ये रहा आप लोगों के सामने, क्या बोल रहा है, नो ए इज़ पी। अब मैंने बोला बाहर वाले का इसके साथ निगेटिव रिलेशन है पी के साथ बी का, तो अंदर का भी क्या हो जाएगा, निगेटिव रिलेशन, इनडायरेक्ट लाइन क्या हो गई, आ गई, ठीक है। तो नो सी इज़ पी बिल्कुल सही हो जाएगा, sorry no A is P क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। बी पी के घर नहीं जा सकता तो बी के घर के जितने भी सदस्य जाएंगे क्या, नहीं जाएंगे। बड़े वाले मुखिया ने मना कर दिया तो अंदर जितने भी सदस्य हैं वो नहीं जा सकते, ठीक है। तो जब बी के साथ पी का रिलेशन निगेटिव है तो ए के साथ भी पी का रिलेशन क्या आ गया, डेफिनेटली निगेटिव आ गया, तो मतलब नो ए इज पी बिल्कुल सही है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, all A are not C. दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, all A are not C. अब ऑल नॉट मतलब नो, नो का किसके साथ पूछ रहा है, ए और सी के साथ। ए ये रहा, सी ये रहा, दोनों के बीच में कुछ रिलेशन दिख रहा है क्या इन दोनों के बीच में? नहीं, हम नहीं बता सकते ए और सी के बीच में क्या रिलेशन है। तो जब नहीं बता सकते तो क्या हो जाएगा, डायरेक्ट गलत हो जाएगा। हम बता सकते हैं क्या कि ए का सी के साथ क्या रिलेशन है? नहीं बता सकते, मतलब क्या हो गया, ये क्या हो गया, गलत हो गया। ए और सी रहते तो हैं एक ही घर में, पर ये आपस में बोलते हैं कि नहीं हमें पता है क्या, नहीं पता। तो हम क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं क्या कि इनका पॉजिटिव रिलेशन है कि निगेटिव? नहीं बता सकते, तो आंसर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। पहला सही हो गया, दूसरा गलत हो गया। अब मैंने बोला some Q are not P.
Some Q are not P. अब सम नॉट कैसे देखेंगे, क्यू का पी के साथ डायरेक्ट रिलेशन है क्या? नहीं। क्यू के साथ कोई ऐसा जुड़ा है? बिल्कुल जुड़ा है। डी, डी का पी के साथ निगेटिव है? बिल्कुल है निगेटिव, मतलब ये क्या करेगा, फॉलो करेगा सम नॉट को, ठीक है। क्यू का पी के साथ डायरेक्ट रिलेशन निगेटिव नहीं है, पर क्यू के, क्यू का है डी के साथ जुड़ा हुआ है और डी और पी आपस में नहीं बोलते, मतलब क्यू का भी कुछ हिस्सा क्या रहेगा, ये वाला जो हिस्सा है क्यू का क्या रहेगा, ये भी पी के साथ नहीं बोलेगा, मतलब ये क्या करेगा, फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब मैंने बोला some C are not P, some C are not P, तो मैं देख सकती हूँ definitely C are not P है, नो सी इज़ पी है, मतलब some C are not P तो होगा ही होगा। जब ये पूरा सी जो है वो पी के पास नहीं जा सकता तो कुछ सी का जो हिस्सा रहेगा वो तो डेफिनेटली नहीं जाएगा, मतलब ये क्या बोल रहा है, बिल्कुल सही बोल रहा है, ठीक है। डायरेक्ट नो वाली लाइन दिख रही है, जब हमें ये नो वाली लाइन दिख रही है तो मतलब क्या है, सम नॉट भी फॉलो करेगा, ठीक है। अब मैंने बोला some P are not C, P और सी में डायरेक्ट लाइन दिख रही निगेटिव, मतलब फॉलो करेगा, ठीक है, सम नॉट भी फॉलो करेगा। सम नॉट सी से पी का भी फॉलो किया डायरेक्ट लाइन में और पी का सी से भी फॉलो किया, ठीक है। आई बात समझ में। ये आज हमने पढ़ लिया नो और सम नॉट का बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। नो और सम नॉट का आज हमने बेसिक कॉन्सेप्ट सीख लिया। अब क्या पढ़ेंगे हम, हमने ऑल पढ़ लिया, हमने सम पढ़ लिया, नो पढ़ लिया और सम नॉट पढ़ लिया। इसका इन चारों का डायग्राम बनाना सीख गए और कंक्लूजन पे चेक करना सीख गए कि क्या क्या कंडीशंस हो सकती है, ठीक है। इतना हम सीख चुके हैं। अब अगले पार्ट में क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे आइदर और, ठीक है, आइदर और और नाइदर नॉर, ये सब हम ऑप्शन से जाना सीखेंगे। तो सबसे पहले कल मैं आप लोग को आइदर और के कॉन्सेप्ट सिखाऊंगी, उसके बाद हम क्या करेंगे, ऑप्शन से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अगली क्लास में, ठीक है। आइदर और वाला कॉन्सेप्ट कल हम पढ़ेंगे। और हाँ, कल मैंने आप लोगों को लास्ट वाला जो क्वेश्चन एक होमवर्क दिया था, ठीक, उसके पहले मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन सॉल्व कराया था, उसमें मैंने स्टार और बल्ब ले लिया था, जबकि लिखा क्या हुआ था, सन और बल्ब लिखा हुआ था। तो आप उसे सन और बल्ब लेके सॉल्व करके देख लीजिएगा, ठीक है। मैंने स्टार और बल्ब से बता दिया था बाई मिस्टेक, ठीक है, वहाँ पे लिखा सन और बल्ब लिखा हुआ था, ठीक है, तो आप इसे भी सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पे सेशन को एंड अप करते हैं। कल हम क्या पढ़ेंगे, आइदर और का कॉन्सेप्ट सीखेंगे, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि मैं जो ये समझा रही हूँ आप लोग को समझ आ रहा होगा, ठीक है। अगर आप लोग को, आप लोग के लिए ये वीडियो हेल्पफुल है तो इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है, और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.